नरिंद्र मोदी आज अपना जन्म दिन मना रहे हैं और इस खास दिन पर उनके तीसरे कारेकाल के सौ दिन भी पूरे हो गए हैं। भारती राजनीती में नरिंद्र मोदी का नाम एक ऐसी नेता के रूप में लिया जाता है जिन्होंने हर चुनौती का सामना करता ही उचाईयां चुई है। विजेपी के नत्रत वाली NDS दरकार के तीसरे कारेकाल के सौ दिन पूरे हुए है। यह नकेवल एक एतिहासिक उपलबनी है बलकि एक चुनौती पूर्ण यात्रा की भी कहानी है। पहले तो कारेकालों में पिये मोदी ने अपने पार्टी की बदावलत सत्ता में आये ले इससे मोदी के सामने पहली बार सहयोकियों के साथ संतुलन बनाए रखनी की चुनौती रहे। इसके बावजूत पिये मोदी ने अपनी रणनीती और अनुभाव के साथ इस चुनौती का सामना किया। मोदी सरकार 3.0 का आगाज। इससे कारेकाल के पहले 100 दिनों में मोदी सरकार ने कई एहम कदम उठाए। मंद्रि मंदल के गठन से लेकर नीतियों तक। मोदी ने प्रते कदम को सोची समझी रणनीती के तहद उठाया। इसमें उन्होंने निर्णयों में सर्वसमत्ती बनाने और समिधान के मुल्चरित्र को बनाई रखने का संदेश दिया। भविश्य की दिशा। मोदी सरकार 3.0 की शुरवाद से ही असपश्ट किया है कि मोदी चुनोतियों को आउसर में बदलने की रणनीती अपनाई है। चाहे वागणपंधन की मुश्टीलों हो या विपक्ष की आलूचनाएं। उन्होंने हर स्तिती को संभालने में महारत हासिल की है। जान मंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मतिन और उनकी तीसरी कारिकाल की सौधी यह एक ऐसी यात्रा का प्रतीक है जो हर बाधा को पार कर नहीं लकीर खीचने की कहानी किती है। उनकी राजनीती की दुखी चुनौतियों से पार पाना ही रखी लिए। याना केवल भारत बल्की फूली दुनिया में उनके नक्रत वकी टिक पुर्ण पहला है।